नमस्कार दोस्तों, बहुत ही ज़रूरी बातें अपना थोड़ा सा समय निकालकर ज़रूर पढ़ें। नंबर एक, भोजन के पश्चात पान, गुड़ या सौंफ खाने से पाचन अच्छा होता है। नंबर दो, अधिक झुककर पुस्तक पढ़ने से फेफड़ों को हानि पहुंचती है और टी बी होने का भय रहता है, तो ज़्यादा झुककर ना पढ़ें। नंबर तीन, दूध के साथ नमक अथवा नमकीन पदार्थ खाने से विभिन्न प्रकार के चर्म रोग होते हैं। नंबर चार, मुलेठी चूसने से कफ बाहर आता है और आवाज़ मधुर होती है। नंबर पाँच, तुलसी के नियमित सेवन से कभी मलेरिया नहीं होती है। नंबर छः, नियमित अपनी माँ, बहन, पत्नी और बेटी के हाथ से पकाए गए घर के भोजन को ग्रहण करने वाला जल्दी से बीमार नहीं होता, वह चिरंजीव होता है। नंबर सात, अपने बड़े बुजुर्गों के साथ भोजन करने से आंतरिक प्रसन्नता बढ़ती है और उनका स्नेह अपने आप हम पर बरसने लगता है। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर कर देना और हम आपके लिए ऐसे ही health tips अच्छे अच्छे लाते रहेंगे। तो tips नंबर आठ, सोने का सबसे बेहतर समय दस बजे रात से चार बजे सुबह होता है। Tips नंबर नौ, जब मोबाइल फ़ोन बिल्कुल डिस्चार्ज हो रहा हो तो उस समय फ़ोन न सुने, क्योंकि उस समय रेडिएशन हजार गुना ज़्यादा होता है। नंबर दस, चार्ज में लगे फ़ोन से फ़ोन न ही करें, न ही रिसीव करें, रेडिएशन ज़्यादा निकलता है। नंबर ग्यारह, यदि कपड़ों पर जंग का निशान लग गया है तो नींबू को रगड़ने से दाग चला जाएगा। नंबर बारह, यदि बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो गुड़ को मुंह में रखकर चूसने से आराम मिलता है। नंबर तेरह, कभी कभी भी टेक लगाकर खाना नहीं खाना चाहिए, इससे सांस की बीमारी होने का खतरा रहता है। नंबर चौदह, जिनको भूख नहीं लगती, लीवर में प्रॉब्लम है, उनके लिए सुबह खाली पेट एक गिलास अनार जूस में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर पिए, आराम मिलेगा।
नंबर पंद्रह, संतरे में विटामिन सी की मात्रा अधिक होती है। रोज संतरे का रस पीने से आपके बाल झड़ना बंद हो जाते हैं और यह आपके बालों के लिए बढ़ाने में मदद करता है। तो संतरे का जूस रोज पिया करें फ्रेंड्स, बाल भी अच्छे रहेंगे और हेल्थ भी अच्छा रहेगा। नंबर सोलह, भोजन के बाद यदि केले रोज खाएं तो भोजन अच्छे से पचेगा और बाल भी बढ़ते हैं। इससे पाचन शक्ति ठीक हो जाती है। नंबर सत्रह, चेहरा, गर्दन और हाथों पर नियमित रूप से नींबू का छिलका रगड़ने से त्वचा की रंगत में निखार आती है। नंबर अठारह, नींबू के स्लाइस को आर्म रिपीटर्स पे रगड़ने से पसीने की बदबू दूर हो जाती है। नंबर उन्नीस, नींबू के छिलकों को पर थोड़ी सी चीनी डालकर नाखूनों या एड़ियों पर रगड़ने से उनके चमक आ जाते हैं, उनमें चमक आ जाते हैं। नंबर बीस,
अदरक का पानी पीने से खून साफ रहता है, जिसका असर त्वचा पर बढ़ती चमक के रूप में दिखाई देता है। साथ ही ये पिंपल्स और स्किन इन्फेक्शन जैसी परेशानियों से भी बचाता है। नंबर इक्कीस, पेट में दर्द होने पर पानी में प्याज का रस, नींबू का रस व नमक मिलाकर पिला दें, बहुत आराम मिलेगा। नंबर बाईस, नमक लगाकर नींबू चूसने से जी मचलाना और उल्टी आना बंद हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपको फिर से मिलेंगे।